इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत जिससे हृदय के लिए पूरे शरीर में रक्त पंप करना आसान हो जाता है। इससे आप में हौट अटैक या स्ट्रोक होने का जोखिम कम हो जाएगा। आर्बिटेल एम टैबलेट को खाली पेट या खाने के साथ लिया जा सकता है। डॉक्टर की सलाह के अनुसार इसे रोज नियमित रूप से एक तैय समय पर लेना बहतर होता है। डोग्ज आपकी कंडीशन और दवा के प्रती आपके रिस्पॉंस पर निर्भर करेगी। अग तक कि आपका डॉक्टर ऐसा करने के लिए आपको नहीं कहता। आप एक्टिव रहकर धूमपान बंद कर और कम नमक व कम वसा वाला भोजन लेकर अपनी जीवन शेली में कुछ बदलाव करें। इससे दवा को बहतर तरीके से काम करने में मदद मिलती है। इस दवा के सबस या पता नहीं चल जाए कि यह दवा आपको किस प्रकार प्रभावित करती है तब तक गाड़ी न चलाएं या मान से के कागरता की आवश्यक्ता वाला कोई काम न करें। अगर आप साइड इफेक्ट से परेशान है या इन में कोई सुधार होता दिखाई नहीं देता है तो अपने डॉक्टर से बात करें। इस दवा को लेने से पहले अगर आपको किड्नी या लिवर से संबंधित कोई समस्या या बहुत अधिक डिहाइड्रेशन है तो अपने डॉक्टर को इसके बारे में बताएं। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को इसे लेने से पहले डॉक्टर से भी परामर्श करना चाहिए। इस दवा का इस्तिमाल करते समय आपको अक्सर ब्लड प्रेश चेक कराना होगा और किड्नी फंक्शन का भी टेस्ट कराना पड़ सकता है। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको विडियो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद।